जय माता दी, welcome to my channel friends. कैसे हैं आप सब लोग? आज का वीडियो मैं लेकर आई हूँ मकर संक्रांति पर हम मोती दान कैसे करें। मोती दान की वीडियो इससे पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न थे तो कि मोती चौक कैसे पुराए जाते हैं, मोती कैसे दान किए जाते हैं, मोतियन चौक पुराना क्या होता है। तो चलिए, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो आप खुद ही लाइक करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, हमारे सनातन धर्म में दान को बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। यह मात्र रिवाज के लिए नहीं किया जाता, वरन दान करने के पीछे विभिन्न धार्मिक उद्देश्य बताए गए हैं। हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार दान से इंद्रियाँ भोगों के प्रति आसक्ति रहती हैं, मन की ग्रंथियाँ खुलती हैं, मृत्यु काल में लाभ मिलता है। शास्त्रों के अनुसार मृत्यु आए इससे पूर्व सारी गांठें खुल जानी चाहिए और उनको खोलना जरूरी होता है। जो जीवन के भाग दौड़ आपाधापी में बंध गई थी। दान किसी वस्तु का, खाने पीने की वस्तुओं का, महंगे आभूषण, वस्त्र, उपयोगी वस्तुओं का किया जा सकता है। आजकल ज्योतिषी जो होते हैं वो कुंडली दिखाकर ग्रह शांत करने के लिए भिन्न-भिन्न प्रकार के दान बताते हैं। मकर संक्रांति पे, शनिवार को, अमावस्या को, पूर्णिमा को, हर पता नहीं क्या क्या कि ये जल में बहा दीजिए, ये करिए, वो करिए। तो हर शुभ काम में भी हम दान पुण्य करते हैं, चाहे गृह प्रवेश हो, मकर संक्रांति हो, ब्याह शादी हो, और जो कन्या का दान कर देते हैं उससे बड़ा तो कोई दान ही नहीं है, उसमें हर वस्तु का दान हो जाता है। वैसे ही मकर संक्रांति पे हम सौसेरा करते हैं तो सौसेरा में भी दान होता है, हर चीज़ का दान हो जाता है। लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि आपने अगर अभी तक सारे दान कर लिए हैं इस मकर संक्रांति पर, तो आप मोती दान कैसे करें। और मोती दान करने का तो आपने कहावत भी सुनी होगी कि फलां ने क्या दान, मोती दान किए थे कि उसके पास इतना सुख है, इतना अच्छा पति है, इतने अच्छे बच्चे हैं, इतना अच्छा परिवार है, सुख संपत्ति है। तो हर व्यक्ति के पास मोती नहीं होते हैं दान करने के लिए, तो उसकी हमारे शास्त्रों में सरल विधियां हैं। जैसे हम चना की दाल में सोना डालकर सोना दान करते हैं, चावल में चांदी डालकर चांदी दान करते हैं, तो वैसे ही हम जब मोती दान करते हैं तो चाहे आप एक मोती दान कर दीजिए, आप चाहें तो एक छोटी सी माला लड्डू गोपाल के लिए आप किसी मंदिर में दान कर आइए, आप भगवान को दान कर दीजिए, आप अपने घर में अपने लड्डू गोपाल को मोती की माला पहनाइए। तो मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे हम मोती ये दान करेंगे। तो मैंने लिए हैं सवा दो किलो चावल, और ये तिल की मिठाई लेनी ज़रूरी होती है तो मैंने तिल सकड़ी ली है जिनको रेवड़ी भी कहते हैं, और ये चावल से बने लड्डू हैं जिनको मुरमुरे के लड्डू कहते हैं।
आप इसमें कुछ फल रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, अगर आपके पास हैं तो दक्षिणा रख लीजिए। और ये मोती ये मोती की माला है, ये सच्चे मोती की माला है और ये यहाँ की नहीं है, ये अंडमान निकोबार की है, जहाँ से मतलब सच्चे मोती जो सीप में से निकाल के देते हैं। आप देख रहे होंगे साइड में कि बिल्कुल सच्चा मोती है और ये सच्चे मोती के टॉप्स और माला का सेट सुनार से लिया है, जिसने गारंटी से दिया है कि ये सोने सोने के, सॉरी, मोती, सच्चे मोती की माला और सच्चे मोती के कानों के टॉप्स हैं। तो आप इस तरह से किसी ब्राह्मणी को या अपनी ननद को या अपने परिवार में जो आपके मान होते हैं उनको भी दान कर सकते हैं। आप ब्राह्मणी को भी दान कर सकते हैं। ब्राह्मणी आपके आसपास में जो पंडितानी होती हैं, आपसे उम्र में छोटी हैं, बड़ी हैं, आप उनको दे सकते हैं और दक्षिणा दे सकते हैं। साथ में आप चावल भी दे सकते हैं। तो उसमें दान करने की मैं आपको विधि बताऊंगी। अगर आप शिव मंदिर में देकर आते हैं तो आप एक मोती शिव जी के पास भी रख कर आ सकते हैं शिवलिंग पर, उसका भी महादान लगता है। तो ज़िंदगी के हर खजाने प्राप्त होते हैं मोती दान करने से और राजकीय कार्यों में सफलता मिलती है, वैवाहिक जीवन को सुंदर बनाते हैं मोती दान करना, आपकी किस्मत बदल जाएगी। तो हम जो पूजा पाठ करते हैं तो पूजा पाठ में हमेशा चावल और वो काफ़ी महत्व होता है चावलों का। देवी देवताओं के साथ व्यक्तियों को भी तिलक लगाया जाता है चावल का। आप सब जानते होंगे कि हर शुभ काम में चावल का दान होता है, अक्षत के बिना कोई पूजा नहीं होती है। तो मैं अब आपको बता रही हूँ कि चावल से चौक कैसे पूरते हैं, मोती चौक पूरना क्या होता है। मोतियन चौक पुराए, यानी कि जब राम जी बारात लेकर आए थे अयोध्या में, तब मोतियों से चौक पूरे गए थे। तो आप देखेंगे कि पहले हम एक लोटे में गंगा जल लेंगे और गंगा जल से हम उसको चौकोर धोएंगे, मतलब कि पोंछ लेंगे, चौक पूरा लेंगे। चौक पूरने का मतलब चौकोर होता है, तो हम गंगा जल से चौकोर उसको पोंछ लेंगे। पहले तो गाय के गोबर से या मिट्टी से भी कर लेते हैं, लेकिन अब हर जगह हर समय गाय का गोबर या मिट्टी अवेलेबल नहीं होता है, तो इस तरह से आप गंगा जल से चौक को धो लीजिए। आप अपने लिविंग रूम में, आप अपने आंगन में इस तरह से चौक पूर सकते हैं। उसके बाद आप चावल से चौक चौकोर बनाएंगे। चौक पूरने की वीडियो मैंने अपने चैनल पर दी हुई है, आप देखेंगे चैनल पर चौक पूरना, तो उसमें आप देखेंगे चौक कैसे पूरते हैं। तो मैं आपको ये छोटा सा बता रही हूँ कि जिनको चौक पूरना नहीं आता है वो इस तरह से भी छोटा सा एक डेमो बन, बना बता रही हूँ आपको कि इस तरह से भी चौक पूर सकते हैं। वैसे हमारे हिंदू धर्म में चौक पूरने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सुंदर डिज़ाइन हैं जो मैंने अपने चैनल पर दिए हुए हैं। आप उसको विज़िट करेंगे चैनल पर तो आपको चौक पूरने की विधि मिलेगी, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका आपको लिंक दे दूँगी। और ये देखिए, इस तरह से जब हम चौक पूरते हैं तो उसमें बीच में हमें सूर्य भगवान की इस तरह से ये प्रतिमा बनानी है। आप इस तरह से बना लीजिए सूर्य भगवान को बीच में, और क्योंकि सूर्यदेव बुद्धि के देवता हैं, तेज देते हैं, ज्ञान देते हैं। वैसे तो चंद्रमा को बुद्ध का देवता माना जाता है, लेकिन हम सूर्य भगवान को अपने बच्चों को भी बोलते हैं कि सूर्य को जल दीजिए। और मकर संक्रांति का जो त्यौहार होता है वो सूर्य भगवान का है, तो इसलिए हम ये इसमें सूर्य भगवान बनाएंगे। आप देख सकते हैं कि इस तरह से मैंने अपने चैनल पर नवग्रह में जो बताया है, पूजा बताई है, उसमें भी मैंने आपको सूर्यदेव बनाना बताया है, लेकिन इसमें हम चावल से बना रहे हैं, उसमें मैंने मसूर की दाल से बताए थे आपको। उसके बाद हम मोती, अब क्योंकि हमारे पास इतने मोती नहीं होते हैं कि हम पूरे मोतियों से चौक पूरे, तो इसलिए हमने चावल से चौक पूरा है और उसके बाद हमने उस पर मोती रखे हैं। यानी कि इस तरह से अगर आपके पास खुले पैकेट का मोती मिल जाते हैं तो आप उनसे भी चौक पूर सकते हैं। तो ये मैं बहुत ही सरल विधि बता रही हूँ जो आप आराम से कर सकते हैं संक्रांति के दिन, और इस तरह से चौक पूर के आप दान कर सकते हैं। तो आप उसमें सवा किलो चावल ले लीजिए, सवा दो किलो ले लीजिए, सवा पाँच किलो भी ले सकते हैं, ये आपकी अपनी सामर्थ्य के अनुसार है। उसके बाद तिल का दान करना ज़रूर होता है, तो आप तिल से बनी कोई भी मिठाई ले सकते हैं, चावल से बनी कोई भी मिठाई ले सकते हैं, घर पर भी बना सकते हैं चावल की कोई मिठाई। मैंने लड्डू लिए हैं, दक्षिणा रखनी होती है उस पर हमें कोई फल रख सकते हैं आप। और इस तरह से आप देख रहे हैं कि जल लेंगे हम, इसे कहते हैं हाथ फेरना, मंसना, संक्रांति पर नेग बायना निकालना। तो जब हम कोई बायना निकालते हैं तो इस तरह से आप कुछ भी नहीं हो, फूल, सिक्का, पैसे कुछ नहीं है, तो आप सिर्फ गंगा जल हाथ में डालिए और इस तरह से आप हाथ फेर दीजिए, तो इसे कहते हैं बायना निकालना। और मोती चौक पूरना, दान करना संक्रांति का ये महादान है। मोती का दान जो होता है ये महादान है, ये सबसे बड़ा दान होता है मोती दान करना। इससे जब आप मोती दान करेंगे तो स्वयं सुख की अनुभूति आपको होगी और आपको महसूस होगा कि वास्तव में ही मोती दान करने से जीवन कितना बदल जाता है। मोती पांच प्रकार के होते हैं, सुच्चा मोती, गज मुक्ता मोती, बांस मोती, सर्पदंत मोती और सुअर मोती। शास्त्रों में लिखा हुआ है, कदली सीप भुजंग मुख स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगत बैठिए तैसे ही फल दीन। अर्थात स्वाति नक्षत्र के समय बरसात की एक बूंद घोंघे के मुख में समाती है, तब वह मोती बन जाता है। वही बूंद केले में जाकर कपूर बन जाती है और सांप के मुंह में जाकर हलाहल विष बन जाती है। रासायनिक दृष्टि से देखें तो इसमें कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन तीन तत्व पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको मोती दान करना बताया और आप ये मोती अपने किसको दान करना है मैंने ये भी बता दिया है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टिल then bye bye, जय माता दी।